हेलो फ्रेंड्स, मैं saurabh पाठक आप सभी का एक बार फिर स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel Saurabh education zone में। तो दोस्तों आज हमारा टॉपिक है प्रतिशतता या Percentage. दोस्तों प्रतिशत, प्रतिशतता या प्रतिशत आइए समझते हैं। तो प्रतिशत दोस्तों दो शब्दों से मिलकर बना होता है, प्रति और शत। दोस्तों देखिएगा इसका इसका परिभाषा दोस्तों, प्रतिशत दो शब्दों से मिलकर बना हुआ है, प्रति और शत, जैसा कि ऊपर ही हमने लिखा है। प्रति का अर्थ होता है में से, प्रति मतलब में से, और शत का अर्थ है सौ। सौ में से कितना, इसका वास्तविक अर्थ होता है दोस्तों प्रतिशत का सौ में से कितना, दोस्तों सौ में से कितना, ठीक है। अर्थात प्रतिशतता का तात्पर्य संख्या प्रत्येक सौ में कितने हैं। जैसे कि अभी एग्जाम्पल और भी इस पे हम लेंगे तो ये और अच्छे से आपको समझ में आएगा। तो अभी तो इतना जानिए कि प्रतिशतता मतलब प्रतिशत सौ में कितना, हाँ, प्रतिशतता का हर सदैव सौ होता है दोस्तों। प्रतिशतता का ये इंपॉर्टेंट है, प्रतिशतता का हर जो है दोस्तों हमेशा हंड्रेड रहेगा, ठीक है, सौ रहेगा, ठीक है, इसके ऊपर कुछ भी, ठीक। इसका चिन्ह दोस्तों ऐसे होता है, सभी को पता है, ऐसे रहेगा, ऐसे, फिर एक ऐसे तिरछी पाई, इसके बाद फिर ज़ीरो ऐसे, ठीक है। आइए देखते हैं इस पे उदाहरण के द्वारा इसको हम लोग अच्छे से और समझेंगे, ठीक है। क्या पहला है दोस्तों, पहला है पंद्रह, पंद्रह प्रतिशत को साधारण भिन्न में बदलिए, पंद्रह प्रतिशत। तो दोस्तों पंद्रह प्रतिशत हमको दिया है, इसको भिन्न में बदलना है। हम क्या करेंगे, पंद्रह बटे सौ, क्योंकि सौ में कितना, ठीक। तो अब इसको हम काट देंगे और सरल कर देंगे, तो पाँच तिहाई पंद्रह और पाँच दूनी दस, बीस, मतलब तीन बटे बीस। दोस्तों ये हो गई भिन्न में बदल गया, ठीक है। पंद्रह प्रतिशत को हमने साधारण भिन्न में बदल दिया। अगर ऐसे आएगा कि पंद्रह प्रतिशत, बीस प्रतिशत, पच्चीस, तीस, पचास, कुछ भी प्रतिशत में आएगा, उसको हमको भिन्न में बदलना रहेगा, तो उसके बटे में हम सौ करके जितना कट पाएगा काट के वही आंसर लिख देंगे, ठीक दोस्तों। आगे देखिएगा, आगे है बीस प्रतिशत को साधारण भिन्न में बदलिए। दोस्तों उसी तरीके से हम क्या करेंगे, बीस प्रतिशत मतलब हमेशा हर में सौ रहेगा, बीस बटे सौ कर देंगे, ठीक है। अब कितना कट पा रहा है, जीरो से हम जीरो काट देंगे, दो इक्कम दो, दो पंचे दस, दोस्तों कितना आ गया, एक बटे पाँच, ये हमारा आंसर आ गया, ठीक दोस्तों। ये समझ में आ गया होगा। चाहे कोई भी कितना भी दिया रहेगा, तीस प्रतिशत, चालीस, पचास, ठीक है, ऐसे कुछ भी दिया रहेगा तो उसके बटे में हम सौ करेंगे, उसके बाद जो जितना सरल हो पाएगा उतना सरल करके वही लिख देंगे। अगर ऐसे आएगा बीस प्रतिशत या दस प्रतिशत या पचास प्रतिशत या अस्सी प्रतिशत, कुछ भी आए को साधारण भिन्न में बदलिए तो हम ऐसे बदलेंगे, ठीक है। आगे देखिए, दोस्तों आगे क्या दिया है, एक बटे चार को प्रतिशत में बदलिए। दोस्तों एक बटे चार को हमको प्रतिशत में बदलना है, तो देखिएगा कैसे बदलते हैं इसकी। अभी ए, जैसे पहला बता रहा हूँ इसको समझिए, उसके बाद एक और बताऊंगा इस पे। जैसे एक बटे चार को प्रतिशत में हमको बदलना है तो सौ से ऊपर नीचे गुणा कर देंगे, ठीक है, ठीक। अब ये कितना कट जा रहा है ना, कट रहा है, तो पच्चीस चौका सौ होता है, ये पच्चीस हो गया, ठीक है, बराबर कितना हो गया, पच्चीस बटे सौ। अब हर में सौ है, इसका मतलब ये कितना प्रतिशत बन रहा है, बराबर ये पच्चीस प्रतिशत बन रहा है, ठीक। हर में हमेशा सौ होता है तो इसका मतलब ये है पच्चीस प्रतिशत बना है, ठीक है। और इसका एक तरीका और है, सेकेंड मेथड देखिएगा। जैसे हमको दिया है एक बटे चार को प्रतिशत में हमको बदलना है, तो हम क्या करेंगे, चूंकि हमको हमें ये पता है कि हर में हमेशा हंड्रेड होता है, ठीक, सौ होता है, सौ, तो हम कितने से इसमें गुणा कर दें हर में कि जो है वो सौ बन जाए। तो दोस्तों <coughs> सॉरी <coughs> सॉरी हम क्या करेंगे, एक बटे चार में कितने का गुणा कर दें कि हर सौ हो जाए। तो दोस्तों पच्चीस का अगर हम गुणा करें तो हर सौ बन जाएगा, तो हम पच्चीस का ऊपर भी गुणा कर देंगे, ठीक है। कितना आ गया, पच्चीस बटे पच्चीस चौका सौ। दोस्तों हर में सौ आ गया, इसका मतलब ऊपर कितना है पच्चीस, यही हमारा हो गया प्रतिशत, ये पच्चीस प्रतिशत आ गया, ठीक दोस्तों। चाहे आप इससे चले जाइए चाहे इससे चले जाइए, दोनों आ, सरल है, दोनों समझ में आप सबके आ भी गया होगा I think, ठीक दोस्तों। आगे देखिएगा, पच्चीस प्रतिशत को दशमलव में बदलिए, ठीक है, एकदम सरल है। देखिएगा कितना है, पच्चीस प्रतिशत, पच्चीस प्रतिशत है तो हर में सौ हमेशा रहेगा ही, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, चाहे तो सौ भागे पच्चीस कर देंगे, लेकिन अब हम लोग इसके पहले वाले वीडियो में हमने बताया है कि अगर ऐसे रहेगा तो हम कैसे दशमलव लगाएंगे। तो दोस्तों चूंकि अगर भाग देंगे तो ये दो अंक है, मतलब दशमलव के बाद कितना है, दो, दो अंक है, तो यहाँ एक है। अगर हम मान लें ये दशमलव होता, अगर ऐसे होता तो हम दशमलव के नीचे एक लगाते और दो शून्य बढ़ाते, क्योंकि दो अंक है, तो वही नियम तो इसमें भी है। तो हम दो अंक के बाद यहाँ दशमलव लगा देंगे इसके सामने, तो हो गया ज़ीरो दशमलव दो पाँच। दोस्तों अगर इसको हमें भिन्न में बदलने के लिए आया होता तो हम ऐसे ही बदलते ना, ज़ीरो दशमलव दो पाँच है तो हम बटा लगाते, उसके बाद दशमलव के नीचे एक लिखते, उसके बाद कितना अंक है उतना ज़ीरो कर देते। तो वही तो बात ये है, ऐसे दिया है इसको हम ऐसे कर दे रहे हैं, ठीक है। चाहे आप ऐसे करिए चाहे इसको ऐसे करिए, बात तो दोनों एक ही है, ठीक है दोस्तों, समझ गए होंगे, इतना आ गया। ऐसे अट्ठाईस प्रतिशत को दशमलव में हमको बदलना है, तो देखिए अट्ठाईस प्रतिशत को अट्ठाईस प्रतिशत को अट्ठाईस बटे सौ, ठीक, क्या हो गया, दो अंक के बाद यहाँ पे दो अंक के बाद इसके बाद दशमलव लगेगा यहाँ पे, तो हमारा हमारा ये हो गया ज़ीरो पॉइंट टू एट, ये हो गया आंसर दोस्तों। ठीक है दोस्तों, समझ में आया। आगे देखिएगा दोस्तों क्या दिया है, दिया है ज़ीरो पॉइंट थ्री को प्रतिशत में हमको बदलना है। ज़ीरो पॉइंट थ्री को दोस्तों अभी जैसे बताया था, तो हम क्या करेंगे, ज़ीरो पॉइंट थ्री इसके बाद बटा में लगाएंगे, दशमलव के नीचे एक लिखेंगे, उसके बाद कितना अंक है, एक अंक है ज़ीरो, कितना आ गया तीन बटे दस, ठीक है, ये आ गया। अब हम क्या करेंगे, क्योंकि हमें प्रतिशत में बदलना है तो हर हर हमेशा सौ नीचे रहेगा, तो हम कितने से हर में गुणा कर दें कि ये सौ बन जाए। दोस्तों दस से अगर हम गुणा करेंगे तो, तो ये दस दहमा सौ हो जाएगा, तो दस से नीचे और दस से ऊपर गुणा कर देंगे, ठीक है, तो तीस बटे ये सौ आ गया। अब हर सौ आ गया दोस्तों, इसका मतलब ये कितना है दोस्तों, ये तीस है, ये हो गया दोस्तों तीस प्रतिशत, ठीक है, ये हो गया आंसर। कितना इजी है दोस्तों, देखिएगा, ठीक है। आगे देखिएगा एक और है, दिया है तीन सौ का पंद्रह प्रतिशत कितना होगा। तीन सौ का, का मतलब दोस्तों आगे हम लोग सीखेंगे, का मतलब हमेशा गुणा होता है, ठीक है, यहाँ भी रहेगा का मतलब गुणा। तो देखिएगा तीन सौ गुणे का, का पूछा है का पंद्रह और प्रतिशत है तो बटे में हमेशा सौ रहेगा, ठीक है, कितना आ गया तीन पंद्रह तिया पैंतालीस दोस्तों, ठीक है, ये आ गया आंसर, ठीक। तीन सौ का पंद्रह प्रतिशत, दो सौ का दस प्रतिशत, आठ सौ का पाँच प्रतिशत, कुछ भी आए दोस्तों हम इसी तरीके से निकाल लेंगे। बहुत, बहुत कठिन दोस्तों नहीं है, एकदम इजी है, कुछ भी नहीं है इसमें, एकदम इजी है दोस्तों, ठीक है। आगे देखिए एक और है, पाँच सौ का दस प्रतिशत, सेम इसी तरीके से पाँच सौ का मतलब गुणा दस बटे सौ, कितना आ गया पाँच और दस पचे पचास, ठीक दोस्तों, ये आ गया हमारा आंसर। तो दोस्तों I think मेरा वीडियो आपको समझ में आया होगा। तो दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही। I hope मेरा आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा और अच्छा भी लगा होगा। दोस्तों आ, मेरा आज का वीडियो कैसा लगा प्लीज़ मुझे comment box में ज़रूर बताइएगा, और अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें, और इसी तरीके के इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। दोस्तों मिलते हैं फिर एक नए इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद जय भारत। और मेरा वीडियो देखने के लिए दोस्तों thank you so much.